फ्रेंड्स, स्वागत है आपका physical education with Rajesh channel पर। मैं आपको आज एक लेसन पढ़ाऊँगा जो कि ऊर्जा और हमारी एनर्जी से रिलेटेड है कि हमें क्या क्या जो भी हमारे खेल विधाओं के लिए पोषण संबंधी जो भी आवश्यकता होती है, nutrition की जो जो हमें ज़रूरत पड़ती है, तो उसमें क्या क्या चाहिए। तो ये एक टॉपिक है, इसमें protin है, कार्बोहाइड्रेट है, वसा है, विटामिन है, तो ये खनिज हैं और ये सब चीज़ों की कितनी कितनी मात्रा हमें लेनी चाहिए और किस किस खेल में कित कितना यूजेज है, आप एक बार इसको देखना अच्छे से। मैं थोड़ा सा ओवरव्यू कराता हूँ आपको। खिलाड़ियों की ऊर्जा आवश्यकता खेल और ऊर्जा व्यय के लिए आधार पर 80 से 85 किलोग्राम कैलोरी के लिए वजन के लिए दिन के मध्य हो सकती है। तीन ऊर्जा पोषक तत्व कोशिकाओं को ईंधन के कैलोरी प्रदान करते हैं। तो एक ग्राम जो कार्बोहाइड्रेट होता है उसमें चार किलो कैलोरी प्रदान करता है। क्या कर प्रदान करते हैं? ऊर्जा। तो शारीरिक रूप से सक्रिय लोगों और खिलाड़ियों को अपनी कैलोरी का अधिकतम भाग कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होता है। तो कितना प्राप्त होता है? पचपन से लेकर सत्तर प्रतिशत भाग प्राप्त होता है। और जो एक लिपिड होता है, जो एक वसा होती है जिसको हम फैटी एसिड बोलते हैं, तो नौ किलो कैलोरी प्रदान करता है। जो लिपिड वसा है उससे हमें क्या कितनी एनर्जी मिलती है? तो नौ किलो कैलोरी प्रदान करते हैं। आमतौर पर एक दिन की कुल कैलोरी का तीस परसेंट से कम भाग वसा द्वारा उपभोग करना चाहिए। और जो एक ग्राम protin होता है उसमें कितनी कैलोरी होती है? चार किलो कैलोरी प्रदान करता है। तो कुल कैलोरी का दस से प्रति पंद्रह प्रतिशत भाग protin द्वारा उपभोग करना चाहिए। तो इसके बाद में आता है protin। Protin के लिए अनुशंसित दैनिक भत्ता आरडीए एंड्योरेंस जो बोलते हैं खिलाड़ियों और पावर खेलों के लिए एक पॉइंट पाँच से एक पॉइंट दस, एक पॉइंट ग्राम तक प्रति किलोग्राम वजन प्रतिदिन है। तो कुछ खिलाड़ियों के लिए आवश्यकता है कि दो पॉइंट जीरो ग्राम प्रति किलोग्राम वजन प्रतिदिन तक जा सकती है। तो protin का जो सेवन है, अतिरिक्त सेवन, protin के अत्यधिक सेवन से अनेक खतरे भी हो सकते हैं, जैसे बहुत अधिक कैलोरी भोग से वजन में वृद्धि होना, पानी की कमी होना, अतिरिक्त कैल्शियम उत्सर्जन, तो ये सब कमी गुर्दे की समस्या भी आ सकती है। और कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट भी हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। तो खिलाड़ियों को अपनी कैलोरी का अधिकतम भाग कार्बोहाइड्रेट से 55 से 70 परसेंट तक प्राप्त करना चाहिए। खिलाड़ियों के लिए मेनू योजना में जो भी पौष्टिक जो होते हैं कार्बोहाइड्रेट, साबुत अनाज, दालें, जो भी उन्हें फाइबर मिलता है, आवश्यक फैटी एसिड, विटामिन और खनिज को प्रचुर मात्रा में लेना चाहिए, लेकिन ज़्यादा ना लें। ठीक है। वसा जो होती है एक संतुलित आहार के लिए मध्यम वसा की खपत होती है। एक सैचुरेटेड फैट होता है, एक अनसैचुरेटेड फैट होता है, तो ये दोनों का एक संतुलन होना चाहिए। एक दिन की कुल कैलोरी का तीस परसेंट से कम भाग वसा द्वारा उपभोग करना चाहिए। तो फिर आता है हमारा विटामिन। विटामिन भी अलग अलग टाइप के होते हैं। वसा में पानी में घुलनशील भी होते हैं और वसा में घुलनशील भी होते हैं, जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं। तो तेरह विभिन्न विटामिनों में से कुछ पानी और कुछ वसा में घुलनशील होते हैं। तो ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो होता है वो ऊर्जा उपापचय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसमें विटामिन जो भी अलग अलग हैं वो उनका सबका अपना अपना महत्व। तो विटामिन ए, सी और ई में एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं।
और इसमें जैसे खिलाड़ियों के लिए विटामिन के सप्लीमेंट की आवश्यकता नहीं होती। हालाँकि कुछ खेल जिनमें वज़न कम करने की आवश्यकता होती है, जैसे जिम्नास्टिक हो गया, उनमें एक छोटी अवधि के लिए सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी हो सकती है और कुछ समय के लिए सप्लीमेंट का प्रयोग किया जा सकता है। इसके बाद में आता है खनिज। खनिज में अधिक अभ्यास से शरीर में खनिजों की कमी हो जाती है, जैसे विशेष रूप से गर्म परिस्थितियों में पसीना ज़्यादा आने की वजह से आयरन की और मैग्नीशियम की कमी होने की संभावना रहती है। इसलिए ऐसी परिस्थितियों में आयरन, जिंक और मैग्नीशियम के सप्लीमेंट की आवश्यक होती है। उनमें स्वस्थ हड्डियों को बनाए रखने के लिए कैल्शियम सप्लीमेंट की भी आवश्यकता होती है। तो ये थे हमारे पदार्थों में विटामिन और खनिज। खेल की विभिन्न श्रेणियों के लिए ऊर्जा की गणना भी अलग अलग है, यह आप देख लेना एक बार। जो भी खेल होते हैं उनमें अलग अलग गणना के हिसाब से इसका यूज़ किया जाता है। जैसे हॉकी है, फुटबॉल है, जो भी इवेंट है जिसमें इंडिविजुअल है, ट्रैक इवेंट हैं, और जो भी बॉक्सिंग है, जो इंडिविजुअल और टीम गेम में अलग अलग होता है, जैसे शूटिंग है, तीरंदाजी है। तो एक खिलाड़ी के लिए स्वस्थ भोजन की आदतें क्या होनी चाहिए? तो प्रतिदिन 500 से 900 ग्राम फल सब्जियां खाएं। भोजन में कम वसा वाले डेयरी उत्पादों का उपयोग अधिक करें। पिज़्ज़ा, बर्गर, फ्रेंच फ्राइज, जो भी ये चाउमीन वगैरह जो भी फास्ट फूड बोलते हैं हम, तो ये आहार में कम लें। अचार, पापड़, पनीर, मांस आदि की जो भी खाद्य पदार्थ हैं उनका आहार में कम प्रयोग करें। घी, अंडे की जर्दी, लाल मांस आदि जैसे संतृप्त जो सैचुरेटेड जो फैट होता है वो आहार में कम प्रयोग करें। जटिल कार्बोहाइड्रेट जैसे साबुत अनाजों का सेवन अधिक करें। नियमित रूप से ब्रेकफास्ट ज़रूर करें। तो ये आज का एक छोटा सा टॉपिक था जो मैं आपको पढ़ाना चाह रहा था, क्योंकि स्पोर्ट्स में न्यूट्रिशन का बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। तो आप इसको एक बार अच्छे से देखना, ये आपके काम आएगा। जो भी K V S, N V S, T G T, P G T की भर्तियों के लिए फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन जो एग्जाम्स में आते हैं उनसे रिलेटेड भी ये क्वेश्चंस आपके काम आएंगे।